Hello students, welcome to Engineer's Pathshala. हम लोग Highway Engineering का क्वेश्चन कर रहे हैं, कौन से बुक से कर रहे हैं वो आपको पता है। हम लोग पिछले लेक्चर में 166 क्वेश्चन तक कर लिए थे, आज हम लोग 167 क्वेश्चन से आगे बढ़ेंगे। तो 167 क्वेश्चन में आपको क्या दिया गया है, in the Los Angeles abrasion test on aggregate if the speed of the drum is increase to 50 RPM then the abrasion value will. तो जाहिर सी बात है एब्रेशन वैल्यू भी बढ़ेगा। लॉस एंजलिस एब्रेशन टेस्ट तो जान रहे हैं ना हम लोग, जिसमें आपका बड़ा सा ड्रम होता था 70 सेंटीमीटर डायमीटर का, जिसमें क्या होता था वो गोल गोल घूमता था, कितने आरपीएम में घूमता था और कितने रूट लेता था वो सब आपको पता होगा, टेस्ट अगर परफॉर्म किए होगे कभी कॉलेज में या फिर पढ़े होगे तो। ठीक है। अभी बस इतना है कि उससे अपन डिटरमाइन क्या करते थे हम लोग, एब्रेशन डिटरमाइन करते थे, हार्डनेस डिटरमाइन करते थे एग्रीगेट का, ठीक है। और जितना आ, मतलब कि ड्रम का स्पीड बढ़ेगा तो स्पीड के साथ साथ एब्रेशन वैल्यू भी बढ़ेगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन ए हो जाएगा। 68 में आगे बढ़ेंगे। The maximum super elevation to the क्या लिख रहा है, प्रोवाइडेड ऑन द रोड, मतलब कि सुपर एलिवेशन वन इन फिफ्टीन दिया गया है। If the rate of change of super elevation one in one twenty दिया है एंड uh, उसके बाद विड्थ ऑफ रोड कितना दिया गया, दस मीटर का दिया गया है। उसके बाद आपको पूछ रहा है minimum length of transition curve निकाल के बताइए। ठीक है, minimum length of transition curve का फॉर्मूला आपको पता है क्या? लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व नहीं है ये, ठीक है, ये इसका अलग फॉर्मूला होगा ट्रांजिशन कर्व का, ई डब्ल्यू इंटू सी। ठीक है, यहाँ पर ई जो है आपका सुपर एलिवेशन हो जाएगा और डब्ल्यू जो हो जाएगा विड्थ ऑफ रोड हो जाएगा और सी जो हो जाएगा rate of change of super elevation हो जाएगा। तो बस इस फॉर्मूला में पुट कर देना है, आपको minimum length of transition curve निकल जाएगा। ई के जगह में हम लोग कितना पुट कर देंगे, वन इन फिफ्टीन पुट कर देंगे। डब्ल्यू के जगह में कितना पुट करेंगे, विड्थ ऑफ रोड टेन मीटर दिया हुआ है। और एक चीज़ बस याद रखना कि rate of change of super elevation की जगह में कितना पुट करोगे, वन इन वन ट्वेंटी दिया है तो आप उसको वन ट्वेंटी पुट करोगे, याद रखना, ठीक है। उसके बाद फिर आंसर आपका निकल जाएगा, ठीक है, इजीली निकल जाएगा, पंद्रह सत्ते पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, अस्सी मीटर आंसर आ जाएगा। मतलब ऑप्शन कौन सा आ गया, सी आ गया, ठीक है। 169 क्वेश्चन में आगे बढ़ेंगे। A summit curve is formed at increase of the three percent up up gradient दिया है एंड पाँच परसेंट क्या दिया गया है, डाउन ग्रेडियंट दिया गया है। To provide the stopping sight distance of the 120 metre the length of the transition curve needed will be. ठीक है, तो लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व हमको निकालना है, सॉरी <laughs> लेंथ ऑफ समिट कर्व निकालना है। लेंथ ऑफ समिट कर्व का फॉर्मूला क्या होता है? N S square divided by four point four, यही होता है क्या? याद आ रहा है? N S square divided by four point four. ये कब होता था? जब हमको स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस दिया हुआ होता था। क्वेश्चन में दिया है ना, स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस दे दिया गया है, उसके लिए समिट कर्व का लेंथ निकालिए बोल रहा है, तो आपको यही फॉर्मूला लगेगा, ठीक है। लेकिन यही ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस के लिए होता तो N S square divided by nine point six लेते। और उसके बाद दो क्राइटेरिया और होता था, स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस का दो क्राइटेरिया होता था, जब length of the curve greater than होता था, जब length of the curve less than होता था, ठीक है, स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस से, ठीक है। मतलब ये वाला कंडीशन कौन सा है? L greater than stopping sight distance वाला है। यही अगर L less than stopping sight distance हो जाता तो अपन क्या करते थे, इसी को थोड़ा मॉडिफाइड करते थे फॉर्मूला को, टू एस माइनस कितना हो जाएगा, फोर पॉइंट फोर ऊपर में चल देगा और नीचे में क्या आ जाएगा आपका, एन आ जाएगा। तो ऐसा करके फॉर्मूला बनता था। लेकिन आपको क्वेश्चन में ऐसा कुछ बोला है क्या, लेंथ ऑफ द कर्व बड़ा है स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस या फिर छोटा है, नहीं दिया है, तो अपने को पहला वाला केस को ही प्रीफर करना है, मतलब कि फॉर्मूला कौन सा लगाना है, N S square divided by four point four लगाना है। वैसे इस चीज़ के बारे में पहले भी डिस्कस कर चुका था क्या मैं? कर चुका हूँ तो ठीक है, और नहीं कर चुका हूँ तो अभी आपको पता चल गया, तो आपको सिर्फ वही ऊपर वाले फॉर्मूला में रखना है। तो कितना हो जाएगा, तीन परसेंट और प्लस पाँच परसेंट मतलब आठ परसेंट आ जाएगा आपका। मतलब एन की जगह में आप लोग आठ परसेंट रखेंगे, मतलब एट बाई हंड्रेड हो जाएगा, और इंटू में एस की जगह में कितना रखोगे, one twenty eight into one twenty eight रखोगे, और फोर पॉइंट फोर अपने जगह में है। बस इसको सॉल्व करोगे आपको आंसर मिल जाएगा। ये आठ परसेंट कैसे आया नहीं समझ में आया क्या आपको? एन की वैल्यू कैसे निकाले नहीं समझ में आया क्या? देखो एन निकालने के लिए हम लोग क्या करते थे, one by N and minus, मतलब one by N one minus one by N two, ऐसा कर लो, ठीक है, मॉड में लेते थे हम लोग। यहाँ पर आपको डायरेक्ट परसेंट में दिया है तो आप क्या करेंगे, एन वन की जगह में नहीं पुट करोगे आप, डायरेक्ट आप क्या कर देंगे, थ्री परसेंट पुट कर देंगे, ठीक है, या फिर तीन बटे सौ जैसे पुट करना है, तीन बटे सौ माइनस में क्या करोगे आप लोग, डाउन ग्रेडियंट दिया है पाँच परसेंट, मतलब कि माइनस में माइनस पुट करोगे आप। नहीं समझ में आया क्या, एक मिनट रुकना, इसको हटाते हैं, ये देखो, तो थ्री बाई हंड्रेड माइनस में क्या हो जाएगा आपका, फाइव बाई हंड्रेड पुट करोगे, और ये माइनस वैल्यू पहले से रहेगा आपका, ठीक है, इस कारण से माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो आप क्या करेंगे, आप थ्री प्लस क्या कर देंगे, फाइव और डिवाइडेड बाई हंड्रेड हो जाएगा। तो कुल मिला के वही आ गया ना, एट बाई हंड्रेड आ गया कि नहीं, वही तो मैं डायरेक्ट पुट किया था यहाँ पर, देख लो एट बाई हंड्रेड, ठीक है। फॉर्मूला में माइनस पहले से रहेगा और डिसेंडिंग ग्रेडियंट है इसलिए आप माइनस एक्स्ट्रा लगाओगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। समझ में आ गया होगा आई थिंक, बहुत सरल चीज़ है। उसके बाद हम लोग 170 नंबर, अच्छा इसका आंसर क्या आ जाएगा आप देख लेना, सॉल्व करके आंसर आराम से आप निकाल लोगे, ठीक है ना, सॉल्यूशन तो कर ही लोगे ना, तो ऑप्शन बी इसका आंसर आएगा 298, ठीक। 170 क्वेश्चन में आगे बढ़ेंगे फिर, which one of the following causes the revelling in the bituminous pavement. Revelling मतलब समझ रहे हो क्या, मतलब कि जो आपका रोड बिछा है, बिटुमिनस का रोड है, उसके जो ऊपर का जो सरफेस है, जो सरफेस कोर्स है, उसका इरोजन होना, ठीक है, आ, मतलब उसके परत का बाहर निकल जाना समान भाषा में, तो उसका रिवेलिंग होना। रिवेलिंग कब होगा सोच के देखो, जब आप लोग बाइंडर जो मटेरियल है उसकी क्वालिटी लो होगी, या फिर जितना बाइंडर प्रोवाइड करना चाहिए था बाइंडिंग मटेरियल उतना नहीं प्रोवाइड किया हो। बाइंडिंग मटेरियल क्या होता है रोड में, जनरली बिटुमिनस रोड में बिटुमिन ही बाइंडिंग मटेरियल होता है, ठीक है। तो अगर वो सही क्वान्टिटी में नहीं है, सही क्वालिटी में नहीं है, तो आपको रिवेलिंग देखने को मिलेगा। तो लो बिटुमिन कंटेंट के कारण हो सकता है क्या रिवेलिंग, ऑप्शन सी सही है। एक्चुअली में इसका ऑप्शन डी भी सही है, थोड़ा थोड़ा use of the open graded aggregate जब बोलेगा तो उस केस में भी आपको रिवेलिंग बिटुमिनस पेवमेंट में देखने को मिल जाता है। ओपन ग्रेडेड एग्रीगेट मतलब क्या होता है, जैसे कि आप लोग बेस या फिर सब ग्रेड में ओपन ग्रेडेड एग्रीगेट प्रोवाइड कर दिए हो, मतलब ऐसा एग्रीगेट जो कि डेंस नहीं है, ठीक है, जिसमें वाइड है या फिर कुल मिला के वेल ग्रेडेड नहीं है, ठीक है, पुअरली ग्रेडेड सॉइल अगर आप प्रोवाइड कर दिए हो तो अगर आपका नीचे का कोर्स फेल होगा अगर बिटुमिनस रोड का, ठीक है ना, बेस कोर्स या फिर सब ग्रेड कोई सा भी नीचे का जो कोर्स है वो फेल हो गया तो ऊपर के कोर्स को भी इफेक्ट करेगा और उसमें भी मटेरियल धंस जाएगा या फिर रिवेलिंग देखने को मिलेगा। ठीक है, समझ में आ गया ना। कुल मिला के फेल हो जाएगा आपका जो रोड का अलाइनमेंट है, स्ट्रक्चर है, ठीक। तो डी ऑप्शन भी सही है, लेकिन सी को ज़्यादा सही मानना, ठीक है ना। तो लो बिटुमिन कंटेंट इसका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़े 171 क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं। In desire line diagram, desire line याद आ रहा है कि नहीं? ओरिजिन एंड डेस्टिनेशन स्टडी में डिजायर लाइन अपन निकालते थे, ठीक है, जितने नंबर ऑफ ट्रिप्स होते थे उतना ही ज़्यादा उसका विड्थ होता था, तो वही उसका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी को पढ़ो, width of the desire line is proportional to the number of trips in both direction, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा क्या, ठीक है। 172 आ, आगे बढ़ते हैं। 172 में a typical Marshall test, Marshall test in a graph shown in figure. अच्छा, मार्शल टेस्ट याद आ रहा है क्या कि कल हम लोग कुछ सही जोड़ी जमाए थे अपन, ठीक है। तो उस मार्शल टेस्ट किसके लिए होता था बोले थे, जो बिटुमिन मिक्स डिज़ाइन प्रोपोर्शन होता था, ठीक है, उसका डिज़ाइन करने के लिए, ठीक है ना, बिटुमिन मिक्स प्रोपोर्शन को डिज़ाइन करने के लिए मार्शल टेस्ट होता था। तो मार्शल टेस्ट का ग्राफ ऐसा कुछ आपको क्वेश्चन में दिया गया है और इसमें पूछ रहा है कि वाई एक्सिस में क्या होगा, मतलब एक्स एक्सिस में अगर परसेंटेज बाइंडर कंटेंट है तो वाई एक्सिस में क्या होगा, वाई एक्सिस में फ्लो वैल्यू होगा, ठीक है। तो मार्शल टेस्ट में जो ग्राफ मिलता है उस ग्राफ में आपका वाई एक्सिस में क्या होगा, तो वाई एक्सिस में फ्लो वैल्यू होता है और एक्स एक्सिस में परसेंटेज बाइंडर कंटेंट होता है। 173 क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं। इसमें आपको पूछा है रिलेटिव स्टीफनेस का फॉर्मूला पूछा है, एकदम आसान है और इम्पोर्टेंट भी है। रिलेटिव स्टीफनेस का फॉर्मूला क्या होता है, E H cube divided by twelve K into one minus mu का स्क्वायर, ठीक है, वन माइनस म्यू का स्क्वायर एंड होल टू, अच्छा होल टू दी पावर में क्या हो जाएगा, वन बाई फोर हो जाएगा, ठीक है। यही फॉर्मूला होता था क्या, अब इसमें इस फॉर्मूला को देख के आप लोग बता दो कि वो कौन कौन सा वैल्यू है जिसपे आपका रिलेटिव स्टिफनेस डिपेंड करेगा। वही पूछा है ना, combination of the parameter required for the obtaining the radius of relative stiffness, ठीक है, ऑफ कंक्रीट स्लैब। तो E H K mu option C हो जाएगा। उसके बाद 174 क्वेश्चन में आगे बढ़ेंगे। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, इसमें आपको क्या बोला है कि कौन सा सही वैल्यू है वही बताना होगा रोटरी इंटरसेक्शन के लिए। अब रोटरी इंटरसेक्शन तो आप लोग जान रहे हो ना, rotary will be more suitable than control by the signal. मतलब ये बोल रहा है क्वेश्चन में कि रोटरी इंटरसेक्शन प्रोवाइड करना ज़्यादा समझदारी होगा, ठीक है, सिग्नल के कंपेरिजन में। कब? जब आपका ट्रैफिक वॉल्यूम 3000 व्हीकल पर आवर से कम होगा, ठीक है। बोला था ना कि पा-, 500 से लेके 3000 व्हीकल पर आवर तक आपका वेरी करता था, तब आपका रोटरी इंटरसेक्शन प्रेफर करते थे हम लोग, ठीक है, बेनिफिशियल होता था। और उसके अलावा जब राइट एंगल जो इंटरसेक्शन है वो ज़्यादा होता था, मतलब कि टोटल राइट टर्निंग ट्रैफिक जब हाई होता था तब क्या करते थे हम लोग, रोटरी इंटरसेक्शन प्रोवाइड करते थे। राइट टर्निंग मतलब नहीं समझ रहे हो क्या, जैसे एक रोड है और दूसरे रोड को क्या कर रहा है, 90 डिग्री में काट रहा है, तो इस केस में एक रोड से आने वाला आदमी दूसरे आदमी को क्या कर देगा, ठोक देगा ना। तो क्या करोगे, बीच में आप चौक चौराहा प्रोवाइड करोगे तो दोनों रुकेंगे और उसके बाद फिर उस चौक को पार करके जाएंगे, तो जिससे स्पीड तो एकदम रिड्यूस हो जाता है ना, ठीक है। स्पीड भी हम लोग पढ़े थे कितना रिड्यूस हो जाता है, 20 किलोमीटर पर आवर, 30 किलोमीटर पर आवर ऐसे करके। रूरल में 30 होता था और जबकि अर्बन में अपन 20 लेते थे क्या, <clears throat> ठीक है। तो वही चीज़ है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, 1 एंड 3 हो जाएगा क्या, कि 1 में क्या बोला था आपका कि वॉल्यूम 3000 व्हीकल पर आवर से कम होना चाहिए तब, और उसके अलावा जब total right turning traffic high होता है तब हम लोग प्रोवाइड करते हैं रोटरी इंटरसेक्शन, ठीक है। तो 1 एंड 3 हो जाएगा। 175 क्वेश्चन में आपको मैच द फॉलोइंग बोल रहे हैं, तो मैच करो भाई। देखो सबसे पहले क्या बोल रहा है, disintegration of the aggregate due to weathering. Weathering action होता था तो हम लोग क्या बोलते थे, साउंडनेस के कारण होता था। साउंडनेस टेस्ट भी परफॉर्म करते थे हम लोग। दो ठो केमिकल होता था, कौन कौन सा केमिकल होता था, एक सोडियम सल्फेट और मैग्नीशियम सल्फेट, ऐसी कुछ होता था ना, ऐसी याद आ रहा है मेरे को, जिसमें 12% और 18% क्या होता था, परमिसिबल होता था। सोडियम वाले में 12% और मैग्नीशियम वाले में 18% जो वेदरिंग होता था वो परमि-, वेदरिंग मतलब क्षय होना एक हिसाब से, ठीक है। एग्रीगेट को हम लोग मटेरियल मतलब केमिकल में डुबा के रखते थे ना, कितना 24 घंटा वगैरह, तो फिर उसके बाद निकालने के बाद उसका वेदरिंग प्रॉपर्टी चेक करते थे कितना वेदर हुआ। तो वही चीज़ तो है, disintegration of the aggregate due to weathering, तो वो साउंडनेस टेस्ट होता था। उसके बाद फिर बी ऑप्शन में क्या बोल रहे हैं, ए का थ्री हो गया, मतलब इस हिसाब से बी का क्या होगा, removal of material from the surface of the road by grinding action. Grinding action मतलब समझ गए ना, ग्राइंड किस में होता था, एब्रेशन टेस्ट हम लोग परफॉर्म करते थे, लॉस एंजलिस एब्रेशन टेस्ट, उसमें ड्रम होता था, गोल गोल घूमता था, ग्राइंड करता था। तो ग्राइंडिंग एक्शन के थ्रू हम लोग डिटरमाइन क्या करते थे कि हमारा मटेरियल जो है कितना ज़्यादा हार्ड है, ठीक है, कितनी उसकी एब्रेशन वैल्यू है पता चलती थी। फिर जितना ज़्यादा एब्रेशन वैल्यू उतना अच्छा होता था क्या, और हम लोग डिसाइड भी करते थे कि कितना कितना एब्रेशन वैल्यू होना चाहिए, कितने से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, वो सब मैं बताया था। तो कुल मिला के ग्राइंडिंग एक्शन के लिए बोल रहा है तो एब्रेशन हो जाएगा ना आपका, मतलब बी का फोर हो जाएगा। सी को पढ़ो, म्यूचुअल रबिंग और grinding with the mass under the action of the, ये भी थोड़ा वैसे ही लग रहा है, ठीक है, लेकिन इसमें म्यूचुअल रबिंग बोल रहा है, इस चीज़ को ध्यान रखना, मतलब कि ग्राइंडिंग तो होएगा ही, ग्राइंडिंग के साथ म्यूचुअल रबिंग भी होगा, इसका अंतर समझना। एब्रेशन टेस्ट में क्या हो रहा था, सिलेंडर जो गोल गोल घूम रहा था बस। इसमें आपका क्या होता है एक्चुअली में ये एट्रीशन टेस्ट के बारे में बोल रहा है, मतलब सी का वन होगा। एट्रीशन टेस्ट में क्या होता है, इसमें भी आपके दो छोटे छोटे सिलेंडर होते हैं, इक्विपमेंट होते हैं मतलब, और वो क्या होते हैं गोल गोल घूमते हैं। इसमें क्या होता है कि एकदम मतलब वर्टिकली गोल गोल नहीं घूमता है, इसको देखोगे तब समझ में आएगा। इसमें क्या होता है, ग्राइंडिंग एक्शन के साथ साथ जो मटेरियल मिले होते हैं वो एक दूसरे को भी अपने में ही क्या करते हैं, रब करते हैं। समझ में आया? एब्रेशन में नहीं होता था। एब्रेशन टेस्ट में क्या होता था, जो एग्रीगेट अपन डालते थे ड्रम में, वो ड्रम के सरफेस में ही घीसण खाता था, ठीक है ना। घीसण खाना मतलब समझ गया ना, ठीक है ना। लेकिन इसमें क्या होता है, वैसा तो होता ही है जैसे एब्रेशन में होता था, साथ ही साथ जो एग्रीगेट है वो एक दूसरे के साथ भी घिसण खाते हैं, ठीक है। तो ये एट्रीशन टेस्ट में होता है। आगे समझ में, तो म्यूचुअल रबिंग के साथ साथ grinding with the mass under the action of the traffic, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एट्रीशन टेस्ट से हम लोग करेंगे ये सब चीज़ और पता करेंगे। उसके बाद आपका लास्ट पॉइंट क्या बोल रहा है, breaking up of the road surface layer and through cracking into the irregular shape. मतलब एक हिसाब से हम लोग ये पता करेंगे कि कितना लोड सहेगा हमारा रोड, ठीक है ना, जो भी चीज़ है, और उसके बाद वो क्रैक कितना, मतलब कि कितने लोड में क्रैक डेवलप हो रहा है, ऐसा टाइप का टेस्ट है होगा। तो ये जो होता है क्रेजिंग टेस्ट में होता है। ये क्रेजिंग देखो दूसरे पॉइंट में लिखा है, क्रेजिंग मतलब क्रेकिंग से बना है क्रेजिंग टेस्ट। तो इसमें बेसिकली क्या करते हैं हम लोग, लोड लगाते हैं और उसके बाद क्रैक डेवलप होता है, उसी का स्टडी करना है कुल मिला के, ठीक है। 176 क्वेश्चन में आगे बढ़ेंगे। The ratio of the width of car parking area required at the curb for 30 degree parking relative to the 60 degree parking is approximately. अब ये कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है यार, जैसे कि ये रोड है, ठीक है, ये आपका क्या हो गया, मान लेते हैं ये सिक्सटी डिग्री पार्किंग हो गया, ठीक है। ये जो मैं बना रहा हूँ मान लो ये सिक्सटी डिग्री पार्किंग हो गया, ठीक है, ये सिक्सटी डिग्री पार्किंग है। लेकिन यही थर्टी डिग्री पार्किंग होता तो कैसे होता, ऐसे एकदम तिरछा होता। आ रहा है समझ में? मतलब ये हुआ कि जो थर्टी डिग्री पार्किंग है वो इतने ही एरिया में आ गया, लेकिन सिक्सटी डिग्री पार्किंग के लिए थोड़ा ज़्यादा विड्थ की ज़रूरत पड़ेगी तो एरिया भी डबल हो जाएगा ना। तो वही चीज़ है कि ratio of the width of the car parking area required for the thirty degree parking relative to the sixty degree parking. तो सिक्सटी डिग्री पार्किंग का क्या होगा, दुगना होगा, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, पॉइंट फाइव हो जाएगा ना। रेशियो पूछ रहा है, पॉइंट फाइव हो जाएगा, ठीक है ना। थर्टी डिग्री का ऊपर में, नीचे में आपका सिक्सटी डिग्री का, तो आंसर पॉइंट फाइव नहीं आएगा, ठीक है। उसके बाद देखते हैं one seventy seven question, consider the following statement with reference to the pavement. देखो flexible pavement are more suitable, इसमें से कौन सा सही है बताना है। Flexible pavement are more suitable than the rigid pavement in region where the subgrade strength is uneven. मतलब ये बोल रहा है ये कि फ्लेक्सिबल पेवमेंट ज़्यादा अच्छा होता है। फ्लेक्सिबल पेवमेंट मतलब समझते हो क्या, बिटुमिनस जो पेवमेंट है उसको फ्लेक्सिबल पेवमेंट बोलते हैं। तो वो पेवमेंट जो है वो सीसी रोड से ज़्यादा अच्छा होता है। क्यों अच्छा होता है? क्योंकि आपका जो नीचे में अगर कोई सा भी फेलवर देखने को मिलेगा नीचे के लेयर में, मतलब सरफेस कोर्स के नीचे में बेस कोर, बेस के बेस के नीचे में सब बेस, तो इनमें कुछ फेलवर देखने को मिलेगा तो ऊपर फेलवर नहीं होता है, मतलब नीचे के फेलवर को सह लेता है। क्या ये सही है? बिल्कुल गलत है, ठीक है। फ्लेक्सिबल पेवमेंट ऐसा नहीं कर सकता, जबकि रिजिड पेवमेंट जो सीसी रोड होते हैं उसमें ऐसा हो सकता है, क्योंकि ब्रिज एक्शन की तरह वो काम करता है, ब्रिज की तरह काम करता है जो सरफेस लेयर होता है ना सीसी रोड का, इसलिए उसमें नीचे के लेयर में भी अगर थोड़ा बहुत फेलवर देखने को मिल जाता है तो अपने को ऊपर में कोई इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है। तो ये उल्टा बोल दिया है, तो इसलिए आपका पहला तो गलत है। दूसरा पॉइंट क्या बोल रहा है, load carrying capacity of the rigid pavement depend more on the concrete, ठीक है, property of the concrete than the strength of the subgrade. अब सोच के देखो सीसी रोड जो रहता है वो कंक्रीट की प्रॉपर्टी पे डिपेंड करेगा क्या? बिल्कुल करेगा, ठीक है। तो दूसरा सही हो जाएगा, ठीक है, दूसरा सही हो जाएगा, property of the concrete then the strength of the subgrade. उसके बाद तीसरा पॉइंट को पढ़ो, compare to the flexible pavement rigid pavement are more affected by the temperature variation. Temperature variation के कारण इफेक्टेड होता है क्या सीसी रोड? बिल्कुल होता है, बहुत सारे जॉइंट प्रोवाइड करने पड़ते हैं हमको। तो दूसरा और तीसरा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, तो ऑप्शन सी हो जाएगा। 178 क्वेश्चन को पढ़ो, for the relationship of u is equals to आपको दे दिया गया है 55 minus point four four K, where u is the speed in kilometre per hour and K is the density आपको दे दिया गया है। तो आपको मैक्सिमम फ्लो निकालना है। मैक्सिमम फ्लो का फॉर्मूला क्या होता था, याद है क्या? Q is equals to U into K। U आपका वेलोसिटी या फिर स्पीड और K क्या हो गया, डेंसिटी हो गया, ठीक है।
अब u का वैल्यू आपको दिया गया है क्वेश्चन में कितना, 55 माइनस पॉइंट फोर फोर के और इंटू में k, ठीक है। U के जगह में मैं वैल्यू पुट कर दिया जो क्वेश्चन में दिया गया है आपको, ठीक है, बस उसी को पुट किया हूँ। अब इसको मैं अंदर मल्टीप्लाई करूँगा तो 55 के माइनस पॉइंट फोर फोर के स्क्वायर हो जाएगा, तो Q का वैल्यू इतना आ गया, ठीक है। अब क्या करोगे, <clears throat> देखो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है, गेट या फिर ईएस वगैरह के लिए ऐसा टाइप का क्वेश्चन आ सकता है, लेकिन जो नॉर्मल एई का एग्जाम स्टेट पीएससी वगैरह में इस तरह के क्वेश्चन नहीं आएंगे, ठीक है, क्योंकि थोड़ा सा सॉल्यूशन लगता है ना, तो इसलिए नहीं आएगा, ठीक है। बाकी इजी तो ये भी है, बस क्या करना क्या था, फॉर्मूला आपको पता है, यू का वैल्यू क्वेश्चन में दिया गया है उसको पुट कर दिया, अंदर के का वैल्यू मल्टीप्लाई किया, अब उसको डिफ्रेंशिएट कर दूंगा, मतलब क्या करूँगा मैं, D Q by D K, मतलब के के रिस्पेक्ट में क्या करेंगे हम लोग, डिफ्रेंशिएट करेंगे और उसको जीरो के इक्वेट कर देंगे। अब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या बचेगा, 55 माइनस टू मल्टीप्लाई हो जाएगा तो पॉइंट एट एट इंटू के हो जाएगा और इक्वल टू में जीरो हो जाएगा। यहाँ पर से के का वैल्यू आपको निकल के आ जाएगा, ठीक है, 55 डिवाइडेड बाई पॉइंट एट एट, ठीक है ना, ये कर सकता हूँ ना मैं, तो के का वैल्यू आपको निकल के आ गया, इसको सॉल्व करोगे और उसके बाद फिर क्या करोगे, के का वैल्यू यहाँ से आ जाएगा, ठीक है। के का वैल्यू आने के बाद फिर क्या करोगे, जो आपका जो मतलब प्रीवियस इक्वेशन है, मतलब क्वेश्चन में क्या दिया गया है, 55 माइनस पॉइंट फोर फोर के दे दिया गया है, ये गिवन इक्वेशन क्वेश्चन में दे दिया गया है। के का वैल्यू निकल गया है तो के का वैल्यू फिर यहाँ पुट करोगे तो यू का वैल्यू भी आ जाएगा, ठीक है ना। के इधर से आ गया, यू इधर से आ गया। अब इसको क्या करोगे, यू और के दोनों आपको पता चल गया है तो you into के निकालोगे तो क्यू निकल जाएगा, क्यू ही आपको निकालना था, ठीक है ना, मैक्सिमम फ्लो निकालना था, ठीक है, यानी कि क्यू निकालना था, ठीक है। यू और के दोनों निकल जाएगा ना ऊपर से, आ गया कि नहीं समझ में, ठीक है, कर लोगे ना, इतना तो कर लोगे कि थोड़ा सॉल्यूशन करूं, सॉल्यूशन करके बताना तो नहीं पड़ेगा मेरे ख्याल से, इतना आपको पता होगा यार, ठीक है, कर लेना अपने से, ठीक। आगे बढ़ें, इसका आंसर मैं बता देता हूँ डायरेक्ट, इसका आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा 1718। उसके बाद 179 नंबर क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं। Consider the following statement, collision diagram is used to. अब फिर से वही आ गया, condition diagram, collision diagram. Collision diagram जो होता था वो आपका अप्रोक्सीमेट स्टडी के लिए होता था, कंडीशन डायग्राम डिटेल स्टडी के लिए होता था। तो यहाँ पर कंडीशन डायग्राम क्या हो जाएगा, इसमें क्या करेंगे अपन, स्टडी एक्सीडेंट पैटर्न तो करेंगे ही, ठीक है, और उसके अलावा क्या करेंगे अपन, डिटरमाइन रेमिडियल मेजर्स, ठीक है, मतलब कुछ कुछ मेजर्स भी कर लेते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन एंड थ्री इसका सही ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं 180 क्वेश्चन में, in which one of the following grade of the highway is an emergency escape ramp provided. अब इमरजेंसी एस्केप रैम्प तो मैं खुद नहीं देखा हूँ, लेकिन अगर इंटरनेट में सर्च वर्च करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। एक्चुअली में क्या होता है, इंडिया में पता नहीं आज तक मतलब कहीं भी मैं नहीं देखा हूँ। तो होता क्या है, जैसे कि आपका रोड है, ठीक है, तो आप इमरजेंसी एस्केप रैंप जनरली बड़े व्हीकल के लिए प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है। जैसे कि शोल्डर होता था ना, इमरजेंसी आ गया कोई और किसी को साइड में जाके रोकना है गाड़ी को, तो आप शोल्डर में जाके रोक सकते हैं, ठीक है। वैसे ही आपका इमरजेंसी एस्केप रैंप होता है, ये आपका नॉर्मल रोड के कंपैरिजन में थोड़ा सा ग्रेडियंट इसका प्रोवाइड किया जाता है, मतलब कि चढ़ाव में प्रोवाइड किया जाता है, ताकि जो एकदम फास्ट मूविंग गाड़ी है, जैसे कि कोई गाड़ी सौ के स्पीड में आ रहा है और उसको अचानक से ब्रेक लगाना पड़ गया, ठीक है ना, अचानक से उसको मतलब गाड़ी रोकना है, ठीक है, तो वो क्या करेगा, emergency escape ramp just road के साइड में ही दिया रहता है, जैसे कि ऐसे करके दिया रहता है, ठीक है। मान लो ये इमरजेंसी एस्केप रैंप है जो कि आगे जाके क्लोज हो जा रहा है, तो ये गाड़ी आएगा एकदम फास्ट में, उसको ब्रेक लगाना है, सामने नहीं रुक सकता, तो यहाँ इमरजेंसी एस्केप रैंप में चल देगा, ठीक है, और वहाँ जाके वो ब्रेक लगा लेगा। आया समझ में? थोड़ा बहुत समझ में आ रहा है। और इसका जो ग्रेडियंट रहता है ना, वो अप ग्रेडियंट रहता है, ठीक है, ग्रेडियंट अप ग्रेडियंट रहता है। बस इतना ही समझा सकता हूँ, थोड़ा बहुत समझ गए होगे मेरे ख्याल से। तो बस यही काम रहता है इसका। In which one of the following grade of the highway emergency escape ramp is provided. तो इमरजेंसी एस्केप रैंप अप ग्रेड में प्रोवाइड किया जाता है, ऐसा मत बोलना, डाउन ग्रेड में प्रोवाइड किया जाता है। डाउन ग्रेड में प्रोवाइड किया जाता है, इसका मतलब क्या समझे? अप ग्रेड और डाउन ग्रेड, हम्म अपग्रेड और डाउन ग्रेड मतलब क्या समझे ये बता दो मेरे को। मेरे को जो समझ में आता है अपग्रेड मतलब कि जैसे कि कोई सा मेन एरिया है, कमर्शियल एरिया, वहाँ से आप आपका गा मतलब कि रोड निकल रहा है, ठीक है, मतलब शहर से आप आ रहे हैं किसी दूसरे जगह के लिए, तो आपका अप ग्रेडियंट कहलाएगा, और डाउन ग्रेडियंट मतलब वापस आ रहे हो। आई थिंक यही होगा, ठीक है, ये कंफर्म नहीं हूँ, लेकिन वो सबको छोड़ो, बस डाउन ग्रेड में प्रोवाइड करते हैं, इतना बस याद रखो, ठीक है। आ गया, आगे बढ़ते हैं अब 181 नंबर क्वेश्चन में plasticity index of the fraction 425 micro ISU in case of the subgrade base course would be. Plasticity index आपको पूछ रहा है कितना होना चाहिए, ठीक है। सब बेस, सब बेस तो बोला ही नहीं है, बोला है ना सब बेस और base course, sub base and base course के लिए जो आप सॉइल यूज़ कर रहे हो या फिर एग्रीगेट यूज़ कर रहे हो, उसकी प्लास्टिसिटी इंडेक्स कितनी होनी चाहिए? लेस देन सिक्स होनी चाहिए, ठीक है ना, कम होनी चाहिए, ठीक, लेस देन सिक्स होनी चाहिए। उसके बाद 182 नंबर क्वेश्चन में आगे बढ़ेंगे। Assume the safe stopping sight distance, stopping sight distance दे दिया गया है आपको, यहाँ लिख देता हूँ मैं, स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस 80 मीटर दिया गया है। एंड फ्लैट हाईवे सेक्शन के लिए, और उसके बाद आगे क्या बोल रहे हैं, width of the setback distance. अच्छा, सेटबैक डिस्टेंस भी दे दिया गया है 10 मीटर, और आपको निकालने क्या बोल रहे हैं, what would be the radius of the negotiable horizontal curve.
Radius of the neo neo क्या लिखा, निगोशिएबल हॉरिजॉन्टल कर्व, ठीक है, निगोशिएबल हॉरिजॉन्टल कर्व निकालना है तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, एक फॉर्मूला याद रखना पड़ेगा, S square divided by eight M होता है, ठीक है। एम यहाँ पर सेटबैक डिस्टेंस है, अब वो रिप्रेजेंट किया है एम से किया है तो एम से कर लो, जिससे आपको मर्जी उससे कर लो, ठीक है। एस आपका स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस है, मतलब कुल मिला के एटी इंटू एटी हो जाएगा। स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस क्वेश्चन में एटी दिया था ना, और एट इंटू कितना कर दोगे, टेन कर दोगे, तो कुल मिला के आपका एटी आंसर आ जाएगा, ऑप्शन सी। वन एटी थ्री में आगे बढ़ेंगे। If the CBR value obtained at the 5 mm penetration is higher than the 2.5 mm penetration, then the test is repeated for the checking, and if the check test reveals a similar trend, then the CBR value is to be reported as। एकदम आसान क्वेश्चन है, ठीक है। CBR टेस्ट हम जो करते थे उसका पूरा ये प्रोसेस ही दे दिया गया है। बोल रहा है कि CBR टेस्ट जब हम लोग करते हैं तो इन जनरल तो 2.5 mm पेनिट्रेशन की वैल्यू ज़्यादा आनी चाहिए, लेकिन जब नहीं आती है, ठीक है ना, जब 2.5 mm पेनिट्रेशन की वैल्यू ज़्यादा ना आके 5 mm पेनिट्रेशन की वैल्यू ज़्यादा आ जाती थी तो हम लोग टेस्ट को फिर से रिपीट करते थे, और रिपीट करने के बाद जो भी वैल्यू मिलता था उसी को हम लोग सही मान लेते थे, ठीक है। तो वही चीज़ बोल रहा है कि हम लोग टेस्ट को फिर से रिपीट कर रहे हैं, लेकिन रिपीट करने के बाद भी अपने को 5 mm पेनिट्रेशन का वैल्यू ही ज़्यादा मिल रहा है, तो इस केस में क्या करेंगे, तो इस केस में हम लोग हायर वैल्यू 5 mm पेनिट्रेशन को ही मान लेंगे, ठीक है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। उसके बाद 184 नंबर का क्वेश्चन बोल रहा है, A vehicle was stopped in uh, 2 seconds by fully jamming the brake. The skid mark is 9.8 meter. Then the average skid resistance coefficient will be. देखो स्किड रेजिस्टेंस कोएफिशिएंट निकालना है हमको। फॉर्मूला क्या होता है स्किड रेजिस्टेंस कोएफिशिएंट का? स्किड रेजिस्टेंस कोएफिशिएंट का फॉर्मूला ए बाई जी होता है। ए की वैल्यू आपको निकालना पड़ेगा। क्वेश्चन में दिया क्या है ये बताओ मेरे को। दो चीज़ दिया है, एक टाइम दिया है, टी की वैल्यू टू सेकेंड दे दी गई है, और दूसरा चीज़ दे दिया गया है 9.8 मीटर, जो कि आपका स्किड मार्क मतलब एल का वैल्यू दे दिया गया। मतलब कि जब ब्रेक लगाना स्टार्ट किए तो ब्रेक लगाने के बाद वो इतना डिस्टेंस तक ट्रेवल किया, फिर गाड़ी रुक गया, ठीक है। वही चीज़ दिया है, दिया गया है, ठीक है, क्या क्या बोलते हो। तो एल का वैल्यू देख, एल का वैल्यू क्या होता था आपका, एल का value U into T divided by two होता था क्या, U into T divided by two होता था कि नहीं। तो यहाँ पर से आप टी का वैल्यू कितना पुट कर दोगे, टू पुट कर दोगे, क्वेश्चन में दिया गया है, है ना। यहाँ पर मैं नेक्स्ट स्टेप में करता हूँ, एल का वैल्यू सबसे पहले पुट कर देता हूँ तो 9.8 मीटर, और यू का वैल्यू उसके जगह में यू ही रहेगा और टी के जगह में टू आ जाएगा और नीचे में भी टू आ जाएगा, टू टू कट जाएगा, मतलब यू का वैल्यू आ गया आपका 9.8, ठीक है, यू का वैल्यू 9.8 आ गया। यहाँ तक समझ में आया कि नहीं। अब उसके बाद एक फार्मूला और पता है मेरे को, रिटार्डेशन का फार्मूला, जो कि ए, इधर देखना राइट साइड में, ए इज इक्वल्स टू कितना होता था, you by T होता था, ठीक है ना, A is equals to U by T होता था। अब मेरे को यू पता है क्या? यू पता है अब 9.8, टी भी पता है 2, तो ए का वैल्यू निकल जाएगा क्या? ठीक है, निकल गया। अब ए का वैल्यू 9.8 डिवाइडेड बाई 2, अब ए भी निकल गया। अब मेरे को फॉर्मूला क्या था, ए बाई जी था, ठीक है ना। ए का वैल्यू मेरे पास आ गया है तो मैं सीधा यहीं पुट कर देता हूँ। देखो ए का वैल्यू पुट करूँगा 9.8 डिवाइडेड बाई 2 और जी का वैल्यू पुट कर दूंगा 9.81, मतलब 9.8 अप्रॉक्स। तो 9.8 9.8 कट गया, 1/2 आंसर आ गया, 1/2 मतलब 0.5, ऑप्शन बी आ गया। इजी था, फॉर्मूला पता होना चाहिए, बन जाएगा। ठीक है, ब्रेकिंग टेस्ट वाला तो क्वेश्चन है। उसके बाद 185 नंबर क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं। ये आपको ट्रेंड मतलब कि जो भी हम लोग पढ़े थे ना रोड डेवलपमेंट का क्रम, सबसे पहले कौन सा आता था, ट्रेस गेट आया था, ट्रेस गेट के बाद टेलफोर्ड आया था, उसके बाद मैकेडम आया था, फिर सी बी आर आया था, ऑप्शन बी हो गया। वही चीज़ पूछा है, सीक्वेंस पूछा है आपको। ठीक है, इसके अंदर में भी बहुत सारा चीज़ पढ़े थे। ठीक है, मेन मेन चीज़ था उसको मैं बोला था थोड़ा बहुत याद रखना करके। ठीक, आगे बढ़ते हैं 186 नंबर क्वेश्चन में। In general requirement in construction are reinforced concrete road is to be place a single layer of reinforcement. नहीं समझ में आया, पूछ रहा है कि सीसी रोड है, ठीक है ना, सीसी रोड है तो सीसी रोड में आप रेनफोर्समेंट करते हो, छड़ डालते हो, ठीक है, सरिया बोल लो उसको या फिर छड़ बोल लो। तो वो जो आप रेनफोर्समेंट डाल रहे हो वो रेनफोर्समेंट सेंटर में डालोगे, बॉटम में डालोगे कि टॉप में डालोगे? देखो तो वो रेनफोर्समेंट जो होता है ना वो बीचों बीच होता है, मतलब ऊपर और नीचे दोनों तरफ हम लोग कवर प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, कवर प्रोवाइड करना बहुत ज़रूरी है। तो हम लोग सेंटर में क्या करते हैं, छड़ को डालते हैं, ऊपर भी और नीचे भी कवर रहता है। तो आंसर क्या हो जाएगा, एट मिडिल। एक्चुअली में इसका answer Gupta and Gupta book में, आपके बुक में दिया है दूसरा आंसर, तो उसको सुधार सकते हो। आगे बढ़ते हैं हम लोग 187 number question. It is the common, it is a common practice to design a highway to accommodate the traffic volume corresponding to. जब हमको हाईवे डिज़ाइन करना है तो उस केस में हम लोग किसको रेफरेंस लेते हैं, थर्टी एट हाईएस्ट अर्ली वॉल्यूम को लेते हैं। ठीक है, डिज़ाइन ऑफ या फिर design a highway to accommodate the traffic volume corresponding to thirty eight highest hourly volume, thirty eight R करके लिखा है। ठीक है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। उसके बाद 188 नंबर क्वेश्चन में आगे बढ़ेंगे। The amount of mechanical energy imposed on aggregate during the aggregate impact test.
एग्रीगेट इम्पैक्ट टेस्ट याद आया क्या? Crushing strain test, aggregate impact test, abrasion test, soundness test, flakiness and elongation test, कितने सारे टेस्ट पड़े हुए हैं। तो उसमें जो इम्पैक्ट टेस्ट होता था उसको हम लोग 38 सेंटीमीटर की हाइट से गिराते थे, ठीक है, 15 नंबर का ब्लो देते थे और उसके अलावा 14 न्यूटन पर मिनट के हिसाब से लोड देते थे। और इसी तीनों को मल्टीप्लाई कर दोगे और जो आंसर आएगा वही चीज़ तो आपका क्या है, वही चीज़ आपका मैकेनिकल एनर्जी आ जाएगा, ठीक है ना। मैकेनिकल एनर्जी निकालने के लिए तीनों को बस मल्टीप्लाई करना है। अमाउंट ऑफ मैकेनिकल एनर्जी पूछ रहा है ना, तो ऐसे निकलता है, बस तीनों को मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर आ जाएगा आपका seven nine eight zero K G centimetre में, ठीक है। 89 क्वेश्चन में आगे बढ़ेंगे। Which of the following binder is recommended for the wet and cold climate. तो याद रखना वेट एंड कोल्ड क्लाइमेट के लिए पूछ रहा है तो इमल्सन इसका आंसर हो जाएगा। 190 क्वेश्चन में आगे बढ़ेंगे तो इसमें आपको फिर से मार्शल टेस्ट आ गया। मार्शल टेस्ट के लिए क्या पूछ रहा है, इसमें से कौन सा सही है। तो स्टेबिलिटी वैल्यू 340 मिनट होता है, फ्लो वैल्यू 8 से 16 मिनट होता है, और ये जो है ना वाइड में जो बिटुमिन होता है उसके बारे में पूछ रहा है वो, ठीक है। तो जो वाइड में हम लोग फिल करते हैं बिटुमिन वो कितना परसेंट होता है, तो मेरे ख्याल से 50% थोड़ा कम होता है, तो 60-70% होना चाहिए था इसका आंसर। तो इसलिए ये इसका गलत ऑप्शन है, मतलब सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा क्योंकि इसमें से कौन सा गलत है पूछा है, ठीक है। और परसेंटेज एयर वाइड के बारे में बोल रहा है कि 3 से 5% होना चाहिए, ठीक है, ये भी सही है। 191 क्वेश्चन में आगे बढ़ेंगे। It was noted that on a section of road the free speed आपको दिया गया है और जेम डेंसिटी भी दे दिया गया है। मैक्सिमम फ्लो पूछ रहा है, अभी बताया मैं मैक्सिमम फ्लो मतलब Q is equals to U into K. U क्या है आपका, यू क्या है स्पीड है, के क्या है डेंसिटी है, लेकिन ये आपका traffic speed and traffic density है, जबकि क्वेश्चन में आपको क्या दे दिया गया है, मैक्सिमम स्पीड या फिर फ्री स्पीड दे दिया गया है और जेम डेंसिटी दे दिया गया है। तो इसमें आपको पता होना चाहिए जो ट्रैफिक डेंसिटी होता है वो फ्री डेंसिटी का आधा के बराबर होता है, या फिर ऐसे भी बोल सकते हो फ्री डेंसिटी को मैं यू एफ लिख देता हूँ, तो यू एफ जो होता है 2 टाइम्स ऑफ ट्रैफिक डेंसिटी होता है, ठीक है। दूसरा बोल सकते हो आप जो आपका ट्रैफिक, अच्छा मैं ऊपर में डेंसिटी बोल रहा था क्या, ये स्पीड के बारे में बताया था। डेंसिटी भी वैसी होता है, जो ट्रैफिक डेंसिटी होता है वो आपका जो फ्री मीन स्पीड होता है, फ्री मीन स्पीड बोल दिया, सॉरी, जो आपका जैम डेंसिटी होता है, ठीक है ना, जैम डेंसिटी को के जे लिख देते हैं, उसका आधा होता है। या फिर ऐसे भी बोल सकते हो जो जैम डेंसिटी होता है वो टू टाइम्स होता है ट्रैफिक डेंसिटी का, एक ही मतलब है। तो बस इसी के हिसाब से आपको इस वाले फॉर्मूला में पुट करना है। तो फॉर्मूला को मॉडिफाइड ही कर दो ऐसा करके, तो आपका यू के जगह में अगर मैं पुट करूँगा U F divided by two put कर सकता हूँ, और के के जगह में मैं पुट कर सकता हूँ के जे डिवाइडेड बाई टू। मतलब फॉर्मूला आपका क्या बन के आया, U F into K J divided by four, ठीक है। तो यू एफ मतलब क्या हो गया आपका, जो फ्री मीन स्पीड दिया गया है एटी, और के जे मतलब क्या हो गया, जेम डेंसिटी जो सेवेंटी क्वेश्चन में दे दिया गया है, डिवाइडेड बाई फोर पुट कर दोगे तो ये आ जाएगा आपका फोर्टीन हंड्रेड, आंसर आ जाएगा बी, ठीक है। गुप्ता भैया इसका भी आंसर गलत दिए हैं, उसको सुधार लीजिएगा। उसके बाद वन नाइन्टी टू क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं। Which of the criteria given below are used for the design of the valley vertical curve on the road. मतलब जो वैली वर्टिकल कर्व निकालते हैं हम लोग, ठीक है, या फिर लेंथ ऑफ वैली कर्व हम लोग निकालते हैं, वो किस किस पे डिपेंड करता है पूछ रहा है आपका। तो राइडर कंफर्ट पे भी डिपेंड करता है, हेडलाइट साइड डिस्टेंस पे भी डिपेंड करेगा, ड्रेनेज पे भी डिपेंड करेगा, ठीक है। Design of the valley vertical curves का आंसर क्या हो जाएगा, तीनों हो जाएगा, ठीक। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका ए ऑप्शन। 193 क्वेश्चन में आगे बढ़ेंगे, आपको मैच द फॉलोइंग करना है। पॉट होल के बारे में मैं कल बताया था क्या, पॉट होल में क्या होता था याद करो, जब आपका बाइंडर मटेरियल जो है सफिशिएंट नहीं प्रोवाइड किया गया रहता था, या फिर उसकी क्वालिटी लो है, कुछ भी है, मतलब जो बाइंडर मटेरियल है उसमें कुछ डिफेक्ट आ रहा है, तो उसके कारण क्या होता था, जो सरफेस कोर्स है वो इफेक्टेड होता था, ठीक है। मतलब जो आपका वीरिंग कोर्स है, जो मटेरियल यूज़ किए हो सरफेस कोर्स में, वो आपका चिपक के नहीं रहेगा, फिर बेस कोर्स वगैरह के साथ वो आपका निकल जाता था, तो पॉट होल क्रिएट होता था, ठीक है। तो वही चीज़ है। तो आपका पहला नंबर पढ़ो, steep sided blow shaped cavity caused by loss of surfacing, इस चीज़ को ध्यान में रखना, लॉस ऑफ सरफेसिंग होगा तो बस यहीं से आपको पता चल जाना चाहिए लॉस ऑफ सरफेसिंग बोल रहा है, मतलब पॉट होल्स के बारे में बोल रहा है। उसके बाद बर्ड बाथ, अब ये बर्ड बाथ क्या होता है, इसमें क्या होता है, जो नीचे के जो लेयर होते हैं उनमें किसी प्रकार का डिफेक्ट होता है तो उसके कारण पूरा डिफॉर्मेशन हो जाता है ऊपर के लेयर का, तो उसको हम लोग बर्ड बाथ बोलते हैं, मतलब धंस जाना रोड का, रोड कहीं कहीं धंस जाता है ना, तो बस वही बर्ड बाथ है। तो deformation which may be caused by localised और दी वेरिएबल सब ग्रेड फेलवर, तो सब ग्रेड में अगर फेलवर होगा किसी भी प्रकार का तो आपका सरफेस कोर्स भी फेल हो जाएगा, धंस जाएगा रोड कुल मिला के। रिवेलिंग क्या होता है, रिवेलिंग के बारे में मैं तो बताया ना, रिवेलिंग भी वैसे टाइप का होता है, इसमें भी रिमूवल ऑफ मतलब जो सरफेस कोर्स होता है उसका मटेरियल का क्या हो जाता है, रिवेलिंग हो जाता है। रिवेलिंग मतलब वही यार निकल जाना, ठीक है, पिल ऑफ हो जाना, जो भी बोलो। तो चौथे नंबर को जब पढ़ोगे, अच्छा एक मिनट, ए का क्या लिया आंसर आप लोग, ए का दो लोगे ना, ए का टू लोगे। Deformation which may be cause by the localised variable subgrade failure, and C मतलब रिवेलिंग, रिवेलिंग का फोर्थ होगा answer, removal of the large surface aggregate leaving craters, ठीक है, मतलब जो सरफेस लेयर है उसका लार्ज पोर्शन क्या हो जाता है, निकल के बाहर आ जाना, ठीक है, तो उसी को रिवेलिंग बोलते हैं। सब्सिडेंस क्या होता है, तो डी का फिफ्थ नंबर पढ़ लो, abrupt lowering of the road surface due to the poor drainage, ठीक है। देखो लगभग वैसी वैसी लग रहा है, इसमें भी आपका धंस गया abrupt lowering of the road, लेकिन कारण अलग है, पुअर ड्रेनेज है, ठीक है। जब आपका नीचे में किसी प्रकार का ड्रेनेज प्रॉब्लम आ रहा है, पुअर ड्रेनेज हो रहा है, मतलब कि आम, क्या बोलना चाहिए, ऐसा भी बोल सकते हो कि नीचे में जो आपका सब ग्रेड लेयर है या फिर बेस लेयर है, नीचे का जो रोड का लेयर है उसमें किसी भी प्रकार से पानी आ जा रहा है, है ना, लीकेज हो जा रहा है, तो उसके कारण भी अपने को सब्सिडेंस देखने को मिलेगा। तो पुअर ड्रेनेज के कारण कुल मिला के क्या होगा, सब्सिडेंस फेलवर देखने को मिलता है। आ गया समझ में? ये सब सही जोड़ी अपने से मिला लेना, मैं आंसर जो जो था वो मैं बता दिया हूँ। 194 number question, for carry out carrying out bituminous patch work during the rainy season most suitable binder is, मतलब कि बरसात के समय में रोड का रिपेयर करने के लिए किस प्रकार के मटेरियल का यूज़ करोगे, तो बिटुमिनस इमल्सन का यूज़ करोगे, ठीक है ना, बिटुमिनस इमल्सन का यूज़ करोगे। उसके बाद बोल रहा है कि corrected characteristics rebound deflection on the pavement using the Benkel mean beam study. जो बेंकल मीन बीम टेस्ट या फिर बेंकल मीन बीम स्टडी होता है उससे हम लोग रिबाउंड डिफ्लेक्शन डिटरमाइन करते हैं। हम लोग यहाँ पर देखो लिखा भी है rebound deflection on the pavement. Pavement का डिफ्लेक्शन डिटरमाइन करने का ये टेस्ट होता है, ये सभी पूछ सकता है इसलिए याद रखना। बेंकल मीन बीम, बीम टेस्ट किसके लिए होता है, तो रोड में या फिर पेवमेंट के लिए रिबाउंड डिफ्लेक्शन डिटरमाइन करने का ये मेथड है, ठीक है, डिफ्लेक्शन डिटरमाइन करने का मेथड है, इतना याद रखो। और इसमें आपको वैल्यू दे दिया गया है दो एम एम और एक एम एम। ये क्या क्या दे दिया गया है आपको, एक बोल रहा है कि अलाउबल डिफ्लेक्शन है, ठीक है, और दूसरा क्या बोल रहा है, करेक्टेड डिफ्लेक्शन है, ठीक है। और आपको क्या निकालने बोल रहे हैं, हम्म, equivalent ground overlay thickness required for the allowable as per the original. अच्छा ठीक है, तो आपको डिफ्लेक्शन ही डिटरमाइन करना होगा, करेक्ट जो कैरेक्टरिस्टिक्स रिबाउंड डिफ्लेक्शन है पेवमेंट का वो आपको डिटरमाइन करना है। इसके लिए फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला अगर याद रहेगा तो बन जाएगा।
ठीक है, तो इसका फॉर्मूला होता है 550 multiplied by log D C by D A, मतलब जो आपका करेक्टेड डिफ्लेक्शन बोल सकते हो, इसको अलाउबल डिफ्लेक्शन बोल सकते हो, कोर डिफ्लेक्शन एक्चुअली में सी फॉर कोर होना चाहिए। तो दोनों आपको फॉर्मूला में दे दिया गया है। तो 550 मल्टीप्लाइड बाई क्या करोगे, लॉग टू बाई वन, मतलब लॉग टू, लॉग टू का वैल्यू आपको पता होना चाहिए पॉइंट थ्री होता है। तो इससे मल्टीप्लाई जब मैं करूँगा तो आंसर कितना हो जाएगा, ए वन सिक्स सिक्स, मतलब one sixty five point something आएगा, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं वन नाइन्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन में। For a circular curve of radius 200 metre, मतलब रेडियस दे दिया गया है आपको और कोएफिशिएंट ऑफ लेटरल फ्रिक्शन भी दे दिया गया है, स्पीड भी दे दिया गया है, इक्विलिब्रियम सुपर एलिवेशन निकालना है। इक्विलिब्रियम सुपर एलिवेशन के केस में एफ को हम लोग जीरो मानते थे, क्वेश्चन में कंफ्यूज मत होना। वो फ्रिक्शन का वैल्यू भी दे दिया गया है, लेटरल फ्रिक्शन भी दे दिया है, पॉइंट वन फाइव है, लेकिन इक्विलिब्रियम सुपर एलिवेशन जब हम लोग निकालते सॉरी ठीक है, तो हम लोग इक्विलिब्रियम सुपर एलिवेशन जब हम लोग निकालते थे तो एफ का वैल्यू ज़ीरो लेते थे, तो इसलिए कंफ्यूज मत होना बोल रहा हूँ। तो E is equals to V square divided by one twenty seven R बस पुट करना है। वी का वैल्यू फोर्टी इंटू फोर्टी हो जाएगा, नीचे में वन ट्वेंटी सेवन आ जाएगा और आर की जगह में हम लोग पुट करेंगे टू हंड्रेड। ठीक है, बस इसको सॉल्व करना है। तो जीरो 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 दो दूनी आठ बटे one twenty seven, eight by one twenty seven मतलब आंसर आपका आ जाएगा लगभग पॉइंट जीरो सिक्स करके, मतलब आपका ऑप्शन सी। ठीक है, ऑप्शन सी आ जाएगा। वन नाइन्टी सेवन में आगे बढ़ते हैं। If the descending gradient meets with ascending gradient, ऐसा करके दे दिया गया है। Descending gradient one in twenty five दे दिया गया है आपको। ठीक है, डिसेंडिंग ग्रेडियंट कितना दिया गया है, वन इन ट्वेंटी फाइव दे दिया गया है, असेंडिंग जबकि वन इन फोर्टी दे दिया गया है। आपको क्या पूछ रहा है, लेंथ ऑफ वैली कर्व पूछ रहा है, फॉर्मूला याद होना चाहिए। हेडलाइट साइड डिस्टेंस के केस में पूछ रहा है, और हेडलाइट साइड डिस्टेंस का केस अलग होता है एंड ड्राइवर कंफर्ट का केस अलग होता है। मतलब कंफर्ट केस में एक अलग फॉर्मूला होता था वैली कर्व का, ये हेडलाइट साइड डिस्टेंस या फिर स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस वाला फॉर्मूला लगेगा। कौन सा फॉर्मूला होता था याद करो, तो इसमें फॉर्मूला होता था आपका जब L is greater than stopping sight distance, कुछ नहीं दिया रहता तो वही मानना रहता पहला केस, तो N S square divided by one point five plus zero point zero three five S, बस यही वाला फॉर्मूला लगाना है और आंसर निकालना है। एन का वैल्यू क्या होगा बता दो तो एन का value descending gradient one by twenty five और असेंडिंग ग्रेडियंट मतलब माइनस में ये खुद हो जाएगा वन बाई फोर्टी। फार्मूला में माइनस रहता है ना, लेकिन असेंडिंग के कारण ये प्लस रहेगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो कुल मिला के ये जुड़ ही जाएगा। तो दो सौ एल सी एम आ जाएगा, आठ प्लस कितना हो जाएगा चार पंचे बीस, मतलब थर्टीन बाई टू हंड्रेड, ठीक। तो एन के जगह में मैं कितना रख दूंगा, thirteen by two hundred. S के जगह में कितना रखूँगा, क्वेश्चन में क्या दिया गया है हंड्रेड, तो hundred into hundred N S square divided by one point five plus zero point zero three five, और एस के जगह में फिर से क्या रखूँगा, हंड्रेड रखूँगा। तो कुल मिला के ये कितना हो जाएगा, थ्री पॉइंट फाइव बच जाएगा। तो यहाँ पर मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लोगे आप लोग, आई थिंक थर्टीन इंटू कितना हो जाएगा, एक दो तीन चार जीरो, अच्छा नीचे का दो जीरो चाहो तो काट भी सकते हो, और मल्टीप्लाइड बाई में फाइव। एकदम आसान सा क्वेश्चन ही है, पाँच दूनी दस, एक हज़ार हो जाएगा, तो ये पूरा कट जाएगा, एक सौ तीस आंसर आ जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी। उसके बाद वन नाइन्टी एट क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं। एंड असेंडिंग ग्रेडियंट आपको दे दिया गया है, डिसेंडिंग ग्रेडियंट भी दे दिया गया है। लेंथ ऑफ समिट कर्व निकालना है, ठीक है। अब समिट कर्व का फॉर्मूला लगाओगे, है ना, summit curve required to provide the overtaking. अच्छा, ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस के केस में समिट कर्व का फॉर्मूला लगाना है यहाँ पर, ठीक है। किसके केस में, ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस के केस में। कौन सा फॉर्मूला होता है, N S square divided by nine point six. N की वैल्यू मैं कितना पुट करूँगा, वन बाई हंड्रेड, असेंडिंग है और डिसेंडिंग मतलब ये भी प्लस हो जाएगा one by fifty. L C M निकाल लो सौ, तो ये हो जाएगा वन प्लस टू मतलब थ्री बाई हंड्रेड पुट करूँगा, ठीक है। एस के जगह में कितना पुट करूँ मैं, कितना दिया गया ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस फाइव हंड्रेड, तो फाइव हंड्रेड इंटू फाइव हंड्रेड हो जाएगा एंड नाइन पॉइंट सिक्स हो जाएगा। अब काटोगे फिटोगे और ये आ जाएगा आपका पच्चीस सौ, पच्चीस तिया पचहत्तर, तो ये हो जाएगा पचहत्तर सौ डिवाइडेड बाई नाइन पॉइंट सिक्स। अब इसको सॉल्व करना, आंसर ले आना, आई थिंक इसका आंसर सेवन एटी वन आता है, ठीक है, देख लेना, निकल ही जाएगा। उसके बाद वन नाइन्टी नाइन क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं। Which of the following pairs is not correct बोल रहा है, इसमें से कौन सा पेयर करेक्ट नहीं है। हॉरिजॉन्टल कर्व सुपर एलिवेशन बिल्कुल सही है, सुपर एलिवेशन हॉरिजॉन्टल कर्व ही तो होता है। उसके बाद ओरिजिन एंड डेस्टिनेशन स्टडी में डिजायर लाइन हम लोग निकालते हैं, ये भी सही है। लॉस एंजलिस एब्रेशन टेस्ट में हार्डनेस ऑफ एग्रीगेट पता चलता है, ये भी सही है। साउंडनेस टेस्ट जो होता था वेदरिंग निकालते थे, वेदरिंग के बारे में पता चलता था, ये तो गलत है, प्योरिटी ऑफ बिटुमिन लिख रहा है, है ना। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा डी, कौन सा गलत है यही पता करना था। टू हंड्रेड क्वेश्चन में आगे बढ़ेंगे, बोल रहा है कि which of the following expression, मतलब कौन सा एक्सप्रेशन सही है। कुल मिला के जब आपका stopping sight distance S S D से रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो इंटरमीडिएट साइट डिस्टेंस के बारे में पूछ रहा है। हमको पता है कि intermediate sight distance is equal to two times of the stopping sight distance होता है, तो आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा।
201 नंबर क्वेश्चन में आगे बढ़ेंगे। As per the lateral, sorry latest, क्या lateral, latest IRC guidelines, the set of essential data required for determine the moisture correction factor for the clay subgrade soil. Benkelman आ गया फिर से, बेंकलमैन बीम स्टडी कर रहे हैं हम लोग और उससे निकाल क्या रहे हैं, बोल रहे हैं मॉइस्चर करेक्शन फैक्टर निकाल रहे हैं। तो उसमें कौन कौन से वैल्यू की ज़रूरत पड़ेगी, कौन कौन से डाटा की ज़रूरत पड़ेगी, तो चौथा और पांचवा को पढ़ लो, उन्हीं दोनों की ज़रूरत पड़ेगी। एनुअल एवरेज रेनफॉल की और टेम्परेचर ऑफ सॉइल की, ठीक है। Annual average rainfall and temperature of soil, मतलब आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। अच्छा, पीछे में बेंकलमैन बीम टेस्ट पढ़े थे, उससे हम लोग क्या निकल रहे थे, डिफ्लेक्शन पेवमेंट का, है ना, याद रखना। 202 नंबर के क्वेश्चन में आगे बढ़ेंगे। As per the latest IRC guideline for the designing of the flexible pavement by the CBR test, the load parameter required is, load parameter required is equivalent single axle load, cumulative standard axle load. हाँ, तो ऑप्शन बी हो जाएगा क्या, cumulative standard axle in MSA, ठीक है, यही होता था क्या, as per the latest IRC guideline, मतलब सीबीआर टेस्ट में जो आईआरसी का गाइडलाइन था जिसके हिसाब से हम लोग डिज़ाइन करते थे सीबीआर टेस्ट निकाल, मतलब फ्लेक्सिबल पेवमेंट का डिज़ाइन करते थे सीबीआर मेथड से, तो, तो कौन से लोड पैरामीटर रिक्वायर्ड होते थे, तो क्यूमुलेटिव स्टैंडर्ड एक्सल रिक्वायर्ड होता था एमएसए, इन एमएसए, ठीक है। एमएसए, एमएसए का फुल फॉर्म नहीं पता क्या आपको? पता होगा तो कमेंट करके बताना, ठीक है, पता तो चले कौन पढ़ रहा है। उसके बाद 203 नंबर क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं। If the load warping and frictional stress in cement concrete aggregate आपको दे दिया गया है, तो आपको क्रिटिकल कॉम्बिनेशन ऑफ स्ट्रेस निकालना है ड्यूरिंग समर। कल ही पढ़े थे क्या, समर के केस में क्या होता था, load stress plus warping stress minus frictional stress होता था कि प्लस होता था, बताओ। प्लस कब होता था, विंटर में होता था, और समर में बोलोगे तो समर में क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो बस वैल्यू को पुट करना है। लोड स्ट्रेस कितना दिया गया है, 210, वार्पिंग स्ट्रेस कितना दे दिया गया है, 290, माइनस क्या करोगे उसमें 10, इन दोनों को जोड़ोगे तो 500 और 500 माइनस 10 मतलब 490। देख लो फिर ऑप्शन में 490 कहाँ है, सी ऑप्शन आ जाएगा। 204 में आगे बढ़ते हैं। Brake is applied on a vehicle which then skid mark दे दिया गया, मतलब एल का वैल्यू दे दिया गया है। Before coming to stop and development average coefficient of friction of tyre and the pavement, मतलब एवरेज कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन भी दे दिया गया है point four. Then speed of the vehicle before skidding, मतलब स्पीड ऑफ द व्हीकल निकालना है आपको।
फॉर्मूला याद होगा I think coefficient of friction का, V square divided by two G L करके फॉर्मूला होता था, याद होगा तो। F is equals to, F is equals to V square divided by two G L. बस इसी फार्मूला में आपको पुट करना है, वी का वैल्यू आपको निकालना है। टू जी, जी की जगह मैं दस पुट कर देता हूँ और एल का वैल्यू आपको सोलह मीटर दिया दिया मतलब दिया गया है क्वेश्चन में, और एफ का वैल्यू पॉइंट फोर, ठीक है। और उसके बाद बस क्या करना है आपको, मल्टीप्लाई करना है और आंसर निकालना है। ये कितना हो जाएगा आपका, चार दूनी आठ, आठ इंटू सोलह और वी स्क्वायर। यहाँ पर मैं डायरेक्ट रूट कर दूँ क्या, वी को हटा के, तो ये आठ दूनी सोलह हो जाएगा, आठ बाहर निकल जाएगा और रूट ओवर टू ऐसा करके, ठीक है। यही होगा क्या, eight root two eight into one point four one four करोगे तो कुछ गलत किया हूँ मैं, कुछ गलत कर दिया हूँ, गलत किया हूँ क्योंकि आंसर नहीं आ रहा। आंसर इसका एक्चुअली में ऑप्शन सी होगा फोर्टी, और मेरा तो बीस भी नहीं आ रहा है आंसर, है ना। देखो तो कहीं पर गलत किया हूँ क्या, V square divided by two G L होगा, है ना। एल के जगह में मैं कितना पुट कर दिया हूँ, सोलह पुट कर दिया हूँ, जी के जगह में दस पुट कर दिया हूँ, और दो तो अपने जगह में हैं, और, और पॉइंट फोर आपका क्या दे दिया गया है, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन दे दिया गया है, सही तो पुट किया हूँ। अब क्या कर दिया हूँ मैं, यहाँ पर शायद गलत किया हूँ, इसको मिटालते हैं। अब देखो यहाँ पर बीस इंटू सोलह इंटू पॉइंट फोर मतलब चार बटे दस हो गया, इंटू में वी स्क्वायर, इसको काट देते हैं तो चार दूनी आठ इंटू सोलह, सही तो कर रहा हूँ यार, क्या गलती हो जा रहा है, बाहर निकालने में गलती कर रहा हूँ क्या, आठ इंटू आठ इंटू टू ऐसे लिख सकते हैं ना इसको, तो आठ बाहर निकल रहा है root over two, one point four one four into में आठ, इसको करोगे, आए देख लेना यार, कुछ गलत कर रहा हूँ शायद मैं, या फिर इसका आंसर ए थोड़ी ना, मेरे को चालीस याद आ रहा है इसलिए मेरे को लग रहा है कि गलत कर रहा हूँ, ठीक है। अगर ए आ रहा होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, बीस की मतलब मेरा भी तो आंसर लगभग कितना आ रहा है, चौदह अट्ठे कितना होता है, चौदह सत्ते चौरासी, चौदह, अरे मेरा तो दस बारह के आसपास आ रहा है। खैर छोड़ो इसको, ठीक है, बाकी बनेगा ऐसी, कहीं कुछ गलत कर रहा हूँ बता दूंगा नेक्स्ट लेक्चर में क्या गलत था, टाइम वेस्ट हो रहा है क्योंकि। इसके बाद दो सौ पाँच नंबर क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं। When two roads with two lane two way traffic Crossing at an uncontrolled intersection. अब देखो हम लोग जो टेबल पढ़े थे फर्स्ट लेक्चर में आई थिंक, उसमें मैं बोला था कि ये कंट्रोल्ड इंटरसेक्शन के लिए टेबल है, आपको पूछेगा तो आसानी से बन जाएगा। लेकिन अब ये टू लेन टू वे तो है, ठीक है। अगर यही कंट्रोल्ड इंटरसेक्शन होता तो आप लोग बोल देते कि आंसर ट्वेंटी फोर होगा। अब ये अनकंट्रोल है तो कितना बोलोगे? याद रखना अनकंट्रोल होने से और ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट्स बढ़ जाएंगे, ठीक है ना। ट्वेंटी फोर तो होगा ही, ट्वेंटी फोर से ज़्यादा जो भी वैल्यू ऑप्शन में मिलेगा उसको आंसर ले लेना, ठीक है। बस ऐसे ही थोड़ा सा लॉजिक लगा के बना के कोशिश करना। अब बोलोगे कि चौबीस से ज़्यादा अगर मान लेते तीस भी रहता, बत्तीस भी रहता, तो अब उस केस में आपका लक है, अब मैं क्या बोल सकता हूँ, है ना। खैर आगे बढ़ते हैं, दो सौ छः नंबर क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं। रेपिड वैसे नहीं आएगा, चिंता मत करना, ठीक है। जो रटा रुटाया क्वेश्चन होता है ना वही वही पूछ लेता है, तो क्वेश्चन को सॉल्व करोगे अलग अलग बुक से तो जो क्वेश्चन रहेगा उसी को पूछ देगा उठा के, या फिर आपका नॉर्मली जो राइट एंगल में रोड काटते हैं उन्हीं के लिए कॉन्फ्लिक्ट पॉइंट पूछता है। तो राइट एंगल में जो काटता है उसके लिए जो टेबल हमको पता ही है ऑलरेडी। दो सौ छः नंबर का क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि rapid curing cutback bitumen is produce by blending bitumen with. अरे rapid curing cutback bitumen का एग्जाम्पल बताया था गैसोलीन, नेप्था। गैसोलीन मतलब क्या, पेट्रोल, ठीक है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। उसके बाद दो सौ सात नंबर का क्वेश्चन, a two lane single carriage way, ये क्वेश्चन तो नहीं आएगा, ठीक है, एग्जाम में नहीं आएगा। फॉर्मूला मैं बता देता हूँ, उसमें पुट कर लेना, बना लेना, ठीक है, नहीं आएगा, गेट में आ सकता है। और ये बहुत पुराने क्वेश्चन देख रहे होगे, नाइनटीन नाइन्टी नाइन, मतलब कि गेट में भी कम इम्पोर्टेंट है, इतना पुराना क्वेश्चन है, ठीक है। खैर तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, three sixty five into A into में हो जाएगा one plus R by hundred कर सकते हो, या फिर one plus R to the power N minus one and into में फिर आपका जो आपका व्हीकल डैमेज फैक्टर है, इसको नीचे लिख रहा हूँ ना, व्हीकल डैमेज फैक्टर, अरे क्या हो गया, vehicle damage factor multiplied by आपका हो जाएगा लेन डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर, उसके अलावा लोड डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर, तो ये सबको मल्टीप्लाई करोगे और आर से डिवाइड कर दोगे, ठीक है। ए क्या है, आर क्या है, ए जो है आपका ट्रैफिक है, जो भी उस रोड का जो ट्रैफिक है वो, जैसे कि आपको क्वेश्चन में दे दिया गया है दो हज़ार कमर्शियल व्हीकल पर डे करके, ठीक है ना, टू वे ट्रैफिक इंटेंसिटी है ना। वैसे ही ए के जगह में यहाँ पर क्या पुट कर दोगे तो दो हज़ार पुट कर दोगे। आर के जगह में क्या पुट करोगे, आर आपका ग्रोथ रेट है, जैसे कि आपको दे दिया गया क्वेश्चन में annual rate of the traffic growth seven point five percent, ठीक है। तो आर की जगह में कितना पुट कर दोगे, zero point zero seven five put करोगे, या फिर परसेंट में है तो seven point five divided by hundred put करोगे ना, ठीक है, इतना तो कॉमन सेंस लगा लोगे, ठीक है। तो यहाँ पर आर के नीचे में भी आ रहा है, डिवाइड के नीचे में भी, तो यहाँ पर क्या पुट कर दोगे, zero point zero seven five या फिर seven point five divided by hundred जो पुट करना है। और क्वेश्चन में लोड डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर दिया रहेगा तो पुट करना, जैसे कि इस क्वेश्चन में नहीं दिया है तो इसको छोड़ दो, ठीक है, वन मान लो, या फिर व्हीकल डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर दे दिया गया है थ्री, तो थ्री पुट करोगे इसके जगह में। लोड डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर भी दिया गया है क्या क्वेश्चन में, ए सॉरी लेन डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर दिया गया है पॉइंट सेवन फाइव, इसके जगह में पुट कर दोगे, ठीक है। और अच्छा बच गया क्या, एन बच गया। एन के जगह में क्या हो जाएगा, जितना उसका डिज़ाइन लाइफ होगा रोड का, रोड का डिज़ाइन लाइफ दे दिया गया है क्या, देखिए ये देखो सबसे ऊपर दे दिया गया है डिज़ाइन लाइफ या फिर डिज़ाइन पीरियड इज़ फिफ्टीन ईयर, तो एन के जगह में पावर में फिफ्टीन पुट करोगे। अब सोचो कैलकुलेटर के बिना कैसे बनेगा, पावर में पंद्रह है, पंद्रह, दो भी नहीं, तीन भी नहीं, चार भी नहीं, पंद्रह है, तो ऐसा क्वेश्चन आएगा क्या, नहीं आएगा, ठीक है, कॉमन सेंस वाली बात है। खैर, तो इस प्रकार से आपका इस बुक से ट्रैफिक इंजीनियरिंग के, ट्रैफिक इंजीनियरिंग या फिर ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग, Highway Engineering का क्वेश्चन आपका ख़त्म होता है, ठीक है। हम लोग मिलते हैं आई थिंक इसके बाद रेलवे इंजीनियरिंग पढ़ लेंगे, ठीक है, इससे रिलेटेड ही है, थोड़ा बहुत आपको फैमिलियर लगेगा इसलिए। और पढ़ो यार अच्छे से, और क्या, अगर अच्छा लग रहा होगा वीडियो तो Like Share एंड Subscribe करो। कोई सा भी डाउट होगा तो आप कमेंट भी कर सकते हैं। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। थैंक।